हेलो यूट्यूब फैमिली वेल्कम बैक टो आवर चैनल प्रिया को इसकी मैं आपकी दोस्त प्रिया आप सभी का एक पर फिर से बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो चलिए फ्रेंड्स आज के कोशन पर नजर डालते हैं और देखते आज का कोशन क्या है फ्रेंड्स आज का कोशन गिराता हैं आपके प्यार में ऐसा कौन है जो आप से मिलने का इंतजार कर रहा है यहीं कोशन आप सभी के लिए एक बाच फिर से रिपीट कर देती हूँ जिससे आपको अच्छे से समझा आ जाए तो question है आपके प्याल में इसा कौन है जो आप से मिलने का इंतिजार कर रहा है तो दोस्तों इस question का answer आपको इसी वीडियो में दिया जाएगा आप सबी जानते हो तो चाहिए वीडियो में बने रहे हैं लागस तक और देखिये क्या होता इस question का answer तो एक बार कंफर्म करना चाहेंगे, आपको कोश्चन अच्छे से समझ आ गया है, अगर हाँ तब बढ़ते आगे, अगर नहीं आया है, तो आप कमेंट्स करेंगे पूछ सकते हैं, बताऊंगे, तो चूस वर नमबर, नमबर लिष्ट आ चुकी है, आपको इन में से किसी एक नमबर को चूस करना होगा, 1,2,3,4,5 में से किसी एक को, क्योंकि जो नमबर आप यहां पर चूस करना होगा, तो वीडियो में बने रहे हैं, इसकिप बढ़ते हमाद कीजिए, चलिए दोस्तों, इंतिजार के गड़ी हुई खत, एंसर आ गया है, अगर आगे, अगर आगे आपने वन नमबर चूस किया है, तो चलिए देख लोते हैं, अंसर क्या है, जिसको आप मन ही मन चाते होगो, चलिए बढ़ते हैं अगे नमबर की तरह, दोस्तों, यहाँ पर वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले, वह भी पहला आइकन के सा सब्सक्राइब करना ना बूले और आप इस वीडियो को सबसे पहले वाच कर सकें, इंजार कर सकें, तो जिसने भी टू नमबर को चूस किया है, उनके लिए एंसर है, वो आपके साथ में पढ़ने वाला दूस्त है, जिसके बारे में आपको कुछ-कुछ लगता है कि वो आ थ्याय थिज्ट ठीक है त्री नमबर वालो अबारी आपके अंसर को जाननी की, तो आपके लिए एंसर बहुत ही सिंपल है और बहुत ही स्वीट सा है, एंसर है, आपका लवर है वो, मतलब इसे आप प्यार करते हो और जो आप से प्यार करता है, वहीं थिक हैं, फो नमबर अब बारी आ गई हैं आपके अंसर को जानने की तो आपके लिए अंसर है जो आपको किसी की पार्टी में मिला था वो ही है तो ध्यान दीजिएगा आपको कौन पार्टी में मिला था जो आपको मिलने के लिए तरब रहा है और आपको व्यार की करता है फाइब नमबर वारो बारी आ गए हैं अब आपके एंसल को जानने की तो आपके एंसले आपका वो क्लेस है या फिर कोई ऐसा जो आपके रिस्तेदार का रिस्तेदार है शायद आपको कुछ आइडिया हो उसकी बारे में मुझे जरूर बताएगा